सब्सक्राइब टैग टीवी यूट्यूब चैनल एंड प्रेस्ट नोटिफिकेशन पटन असलाम अलेकुम नाज फेन टैग टीवी के पाकस्तान स्टूडियो से मैं हुर उक्साश हैजास सबसे पहले शामिल करते हैं नियोज हैटलाइन्स गुजिस्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वारिस इंफेक्शन की वज़ा से मजीद साथ अफराद जाम भाग हो गए कोरोना के मसद्दिका केसिस की तादा 3,21,887 हो गई है कोरोना की तश्कीस के लिए मुल्क में 24 घंटों के दौरान 33,901 टेस्ट किये गए मकरान कोस्रल हाईवे पर देहशत गर्दों के साथ जड़प में शहीद होने वाले 14 एफसील कारो और सिक्योर्टी गार्स की इज़तिमाई नमाज जनाजा अदा कर दी गई शादा की मयतें उनके अबाई लाकों की जाने प्रावाना कर दी गई माइंड सेट बदलने की कोशिश कर रहे हैं वजिर आजम इमरान खान का कहना है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा सासा तारकीन वतन है और सीस पाकिस्तानी मुल्ग को सबसे ज़्यादा पहुँचा सकते हैं हमारा विजन धुनला चुका है डॉलर की कमी के बाइस हमें आई एम एफ के पास चाना पड़ता है अपोजिशन जमातों को गुजरावाला में सियासी ताकत का मुझाहिरा मर्यम नवास ने कहा कि आज के जलसे में हकूमत के खात्मे की शुरुआत हो चुकी सिलेक्टिड हुकमरानों को घर भेज कर दम लेंगे मुलाना अदिल खान की शहादत के बाद शहर एकाइद में उल्मा की जानिब से हर्ताल हर्ताल के बाइस सडकों पर पबलिक ट्रांसपोर्ट मामूल से कम है जबके नीजी गारियां रवा दमा है मुलाना अदिल को 10 अक्तूबर को ना मालू मोटर साइकल सवारों की जानिब से कतल किया गया था इंग्लिश किर्केट टीम जनवरी 2021 में पाकिस्तान के दोरे का इमकान दोनों बोर्ड में तीन टी-20 मैचिस के हवाले से बात चीज जारी है इंग्लिश टीम का ये 15 साल बात पहला दोरा है पाकिस्तान होगा आज ही अपनी करीबी फर्मसी से खरीदें या हमारी वेबसाइट को और करें www.greenish.com कैनिडा में आपके पास डॉक्टर और लॉयर होना बहुत जरूरी है हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसा नाम जो है Reliable, Trustworthy and Honest Law Firm of शिखाशारदा 905-956-6699 पर Family Law, Real Estate, Wills और किसी भी तरह के Affidavit या Paralegal Problems के लिए Law Firm of शिखाशारदा 905-956-6699 पहली कंसल्टेशन बिलकुल फ्री है कॉल लॉयर शिखाशारदा 905-956-6699 नहायत महले को नए कोरोना वारस COVID-19 की पहली लहर को पाकस्तान में बहतरीन हिकमत अमली से काबू किया गया था अब दूसी लहर शुरू हो चुकी है जिसे काबू करने के लिए मुफतलिफ इक्दमात किये जा रहे हैं मजीज जानते हैं इस रिपोर्ट में किस हो गई जबके 529 मरीजों की हालत तश्वीशनाख है NCOC का कहना है कि इस वक पाकिस्तान में करोना के 9421 मरीज जेरे लाउच हैं बुज़िशता 24 गंटों के दारान 440 करोना मरीज सहतियाफ हुए जिसके बाद मल्क में करोना से सहतियाफ अफराद की तादा 3,5,835 हो गई करोना की तश्वीश के लिए मल्क में 24 गंटों के दारान 33,901 टेस्ट किये गए मचमुई तोर पर अब तक पाकिस्तान में 40,9,497 करोना टेस्ट किये जा चुके हैं ख्याल रहे कि नहायत महलिक और नए करोना वाइरिस कोवीड-19 की पहली लहर को पाकिस्तान में बेहतरीन हिकमत अमली से काबू किया गया था अब दूसरी लहर शुरू हो चुकी है साथ सेक्यावटी गार्ड शहीद हुए थे मज़ी तफसिला जानते हैं इस डिपोर्ट में मकरान कोस्टल हाईवे पर दहशत गर्डों के साथ जड़प में शहीद होने वाले चौदा एफसी एहलकारों और सिक्योर्टी गार्ड की इच्दिमाई नमाज जनाज़ा अदा कर दी गई नमाजे जनाज़ा के बाद शहुदा की मैयते उनके आबाई एलाकों की जानब रवाना कर दी गई जहां उन्हें सुपर्दे खाक किया जाएगा वाज़ रहे कि गुजिश्टा रोस कोस्टल हाईवे पर और मारा के करीब सिक्योर्टी फोर्सिस और देश्टगर्दों के दर्मयान जड़प हुई जिसमें एफसी बलोचिस्तान के साथ बहादर जवान और साथ सिक्योर्टी गार्ड शहीद हो गए हवलदा, रेटाइट, समंदर खान, मुहम्मद, फवाद उल्ला, अता उल्ला, वारिस खान, अब्दलनाफे, शाकिर उल्ला और आबिद हुसें चामिल है वजिर आज़म ने कहा पाकिस्तान ए गलत सिम्त में निकला हुआ है एक मुल्क काटन फरोग करके तरकी नहीं कर सकता, कोई मुल्क मलेशिया की तरहां सिर्फ रबर और टीन बेच कर तरकी नहीं कर सकता सरमाया कारी नहीं होगी तो मुल्क आगे कैसे बढ़ेगा मज़ी तफसलात इस रिपोर्ट में वजीर आजम ने कहा है के माइंड सेट बदलने की कोशिश कर रहे हैं पाकिस्तान का सबसे बड़ा असासा तारिकीन वतन है ओवर्सीज पाकिस्तानी मुल्क को सबसे ज्यादा फाइदा पहुँचा सकते है वजीर आजम ने कहा पहले जहन में तबदीली आती है फिर निजाम तबदील होता है कौमें तै करती है के जाना किधर है बतकिस्मती से एदारों में बाहमी तावन का फुगदान है हमारा विजन धुनला चुका है डॉलर की कमी के बाइस हमें आईमेफ के पास जाना पड़ता है मुल्की तरक्षी के लिए डॉलर आने चाहिए ना के बाहर जाने चाहिए इमरान खान का कहना था चीन ने एक्सपोर्ट को बढ़ाया उनका मुल्क तरक्षी करता गया तर्की को भी आईमेफ के पास जाना पड़ता है और्दवान ने तर्की को तब्दील कर दिया उन्होंने एक्सपोर्ट बढ़ाई और्दवान ने कहा हमारी तीन तर्जीहात हैं बरामदाद, बरामदाद और बरामदाद 60 की दहाई में पाकिस्तान की सिम्ट दुरूस थी, तर्की के सफर में मन्जिल और सिम्ट का तायून जरूरी है हुकूमत सम्हाली तो बरामदाद के मकाबले दरामदाद ज्यादा थी वजीर असम ने कहा पाकिस्तान एक गला सिम्ट में निकला हुआ है, एक मुल्क काटन फरूख करके तरकी नहीं कर सकता कोई मुल्क मलाइश की तरह सिर्फ रबर और टीन बेच कर तरकी नहीं कर सकता, सरमायकारी नहीं होगी तो मुल्क आगे कैसे बढ़ेगा कबल अजी विफा की वजीर फवाद चौदी ने कहा कि जब करोना आया तो हम पाकिस्तान में कुछ भी नहीं बना रहे थे करोना वारिस का हिफाज़ती सामान वेंटी लेटर्स बनाना शुरू कर दिये हैं लोग अमराज कल्ब का इलाज कराने बैरूने मुल्क चाते हैं और वापस नहीं आते अमीद करते हैं अब वो लोग पाकिस्तान वापस आकर इलाज कराएंगे अपने अलाज कराएंगे अपोजिशन इतिहात का सियासी पावर शो हो रहा है जिनाय स्टेडियम में स्टेज तैयार कर लिया गया है जबके कारकुनों के लिए दस हजार कुर्सियां लगाई गई हैं इस मौके पर पॉलिस की तरफ से सक्ट इंतजमात किये गए हैं 2000 के करीब पॉलिस हेलकार सिक्योर्टी के फराइस सर अंजाम देंगे वजीर कानून पंजाब राजा बशारत का क्याना है कि वजीर आज़म वजीर आला की हिदायत है उपोजिशन जलसे में रुकावट नहीं डाले गुजरवाला जलसे में मुहाइदे पर अमल ना हुआ तो मुहाइदे के मताबिक कारवाई की जाएगी कराची में टारगिट किलिंग में शहीद होने वाले सकॉलर मौलाना आदिल खान के सिल्सले में उल्मा कमेटी की कॉल पर हरताल की गई गुरुमंदर न्यू टाउन मस्जिद के अतराफ सडकों को कंटेनर लगा कर सील कर दिया गया है जिसकी वज़े से गुरुमंदर से जेल रोड की जानिब आने जाने वाले रोड पर ट्रैफिक जाम हो गया मजीद जानते हैं इस टिपोर्ट में शहरे कायद में मौलाना आदिल खान की शहादत पर उल्मा की कॉल पर आज हरताल की सूरते हाल देखने में आ रही है कराची में टारगिट किलिंग में शहीद होने वाले स्कॉलर मौलाना आदिल खान के सिलसले में उल्मा कमेटी की कॉल पर आज हरताल की जा रही है हरताल के बाइस सडकों पर पबलिक ट्रांसपोर्ट मामूल से कम है जबके नीजी गाड़ियां रमदमा हैं कराची में सुबके वक्त खुलने वाली दुकाने और कारूबार भी बन है याद है कि उल्मा की जानिब से पुरामन हरताल करके एहतिजार रिकॉर्ड कराने का कहा गया था आज बात नमाज जुम्ह मुक्तलिफ एलाकों में एहतिजार भी किया गया ताजों और ट्रांसपोर्टर्स ने हरताल के हमायत कर रखी है हरताल के बाइस हालात को कंट्रोल करने के लिए सडकों पर पुलिस और रेंजर्स का गश्ट मामूल से ज्यादा है गरूमंदर न्यू टाउन मस्जित के अतराफ सडकों को कंटेनर लगार कर सील कर दिया गया है गर्खवाली के लिए एचिवर्ण करे से एक और पूर्ण हे दॉर्स कर साथ हो, सुपक्ट और विए सब्यादा के लिए, को बतना साथ करेसी है चीट जारी है इंग्लिश टीम का ये 15 साल बाद पहला दोरा पाकिस्तान होगा ख्याल रहे के पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इंग्लेंड क्रिकेट टीम को अगले साल जन्वरी में दोरा पाकिस्तान की दावत दी है PCB के चीफ एग्जेकटेव वसीम खान का कहना है कि इंग्लिश बोर्ड के तीन टीटी मैचिस के लिए खत लिखा है इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड ने पाकिस्तान की जानब से दोरे की दावत मिलने की तद्दीक कर दी है तर्जमान का कहना है कि पाकिस्तान में इंटरनेशनल क्रिकिट की बहाली के लिए पी-सी भी अपना किरदार अदा करेगा दूसरी जानिब जुनूबी अफरीकी बोर्ट का जायजा वॉफ भी नवंबर में पाकिस्तान आएगा इसके अलावा पाकिस्तान और जिंबावे के दर्मियान 30 अक्तूबर से वन डे और टी-20 सीरीज रावल पिंडी और लाहौर में खेली जाएगी मजीद खबरे भी बुलेटन का हिस्सा होंगी मगर इस प्रेक के बाद